हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे BASILIC FLY STUDIO IPO के थर्ड डे सब्सक्रिप्शन के बारे में। तो दोस्तों BASILIC FLY STUDIO IPO का आज आखिरी दिन था और एक ही बात कह सकता हूँ, रिकॉर्ड तोड़ दिया या फिर नया रिकॉर्ड बना दिया है, ये हम कह सकते हैं। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ ये भी आपको मैं वीडियो में आगे बताऊँगा। कितना टोटल सब्सक्रिप्शन निकल के आया, अलॉटमेंट चांसेस क्या होने वाले हैं, करंट ग्रे मार्केट क्या है, सब कुछ आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So friends, BASILIC FLY STUDIO IPO अब क्लोज हो चुका है। आज इस IPO का आखिरी दिन था और अब यह IPO बंद हो चुका है। याद रखिएगा, जिन लोगों ने भी इस IPO के अंदर पैसा लगाया है, एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको अगर अलॉटमेंट आ जाता है तो आपको 97 रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से एक शेयर मिलेगा। टोटल मिलाकर आपको 1200 शेयर्स मिलेंगे एक लॉट के अंदर। दोस्तों, अगर सब्सक्रिप्शन के ऊपर आप चर्चा करें तो दोस्तों जो शुरुआत के दो दिन थे उसके अंदर पैसा काफ़ी बढ़िया निकल के आया था। दो दिन के अंदर क्यू आई बीज ने 16 गुना इस इशू को भरा था, एच एन आईज ने 122 गुना इस इशू को भरा था, रिटेल ने 217 गुना इस इशू को भरा था और कुल मिलाकर ये 139 टाइम सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया था। यानी टोटल मिलाकर जो दो दिन, जो दो दिन थे उसके अंदर ही 139 टाइम्स इस IPO ने सब्सक्रिप्शन ग्रैब कर लिया था। तो दो दिनों के अंदर ये तो ज़रूर था कि सब्सक्रिप्शन काफ़ी बढ़िया निकल के आया है और दो दिनों के अंदर ये हमने साफ देखा कि हाँ पैसा जो है वो भरपूर मात्रा में निकल के आ रहा है। तो आज का दिन वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट आता है देखना, बिकॉज आखिरी दिन हर एक कैटेगरी की तरफ से पैसा जो है वो फुल फ्लेज आता है। हर एक कैटेगरी पैसा लगाना, जो लोग भी पैसा लगाना चाहते हैं बेसिकली हर एक कैटेगरी के अंदर वो लगाना चालू कर देते हैं। ऐसा नहीं कि आप वेट कर सकते हैं, बिकॉज अब तो आखिरी दिन है तो अब तो पैसा लगाना ही है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे कितना पैसा निकल के आया। क्यू आई बीज ने मात्र 16 गुना भरा था पहले दो दिनों के अंदर और एच एन आईज ने 122 गुना भरा था और रिटेल ने 217 गुना भरा था। अब अगर आखिरी दिन की मैं बात करता हूँ तो क्यू आई बीज जिनके द्वारा 16 गुना भरा गया था दो दिनों के अंदर, आखिरी दिन 116 गुना पे जाकर उनकी कैटेगरी बंद हुई है। और मैं आपको एक खास बात बताता हूँ, क्यू आई बीज मेजरली कभी भी मैंने नहीं देखा है कि वो ज़्यादा पैसा लगाते हैं कोई एस एम ई के अंदर, लेकिन इस इशू के अंदर एस एम ई में भी क्यू आई बीज ने 116 गुना इस IPO को भरा है। मतलब ये कि क्यू आई बीज की तरफ से भी एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स इस कंपनी को मिला है और ऑलमोस्ट 1312 करोड़ की वैल्यू है दोस्तों जो क्यू आई बीज ने पैसा लगाया है। बहुत कम ऐसे S M E I P O याद आते हैं जब क्यू आई बीज इस तरीके से इंटरेस्टेड रहते हैं, बहुत कम। और आई थिंक ये वन ऑफ those IPO होगा एस एम ई में जिसमें क्यू आई बीज ने बहुत पैसा लगाया है। और आई थिंक ये साफ-साफ जाहिर करता है ये कि एक अच्छी कंपनी के अंदर क्यू आई बीज लगाते हैं, भले वो एस एम ई हो भले वो मेन बोर्ड हो। और इस IPO के अंदर भी साफ-साफ आप नोटिस कर सकते हैं पैसा जो है वो आया है क्यू आई बीज का।
अगले आते हैं दोस्तों H N I's. H N I's ने तो बहुत ही बढ़िया पैसा लगाया, 549 टाइम्स, जी हाँ 549 टाइम्स। एच एन आईज ने 549 टाइम दोस्तों इस इशू को भरा है, जिसकी वैल्यू करीबन आती है 4650 करोड़ के लगभग, 4649.50 टू बी प्रिसाइज। तो एच एन आईज ने सिर्फ ऐसे एच एन आईज ने ऑलमोस्ट दोस्तों इस इशू के अंदर 4650 करोड़ की एप्लीकेशन भर दी। 549 टाइम दोस्तों एच एन आईज ने इस इशू को भरा है। एच एन आईज के लिए शेयर्स कितने थे आप खुद नोटिस कर सकते हैं, eight lakh seventy two thousand, और एप्लीकेशन आई है forty seven crore ninety three lakh thirty thousand four hundred shares के लिए। मतलब शेयर्स है मात्र आठ लाख सत्तर हज़ार, eight lakh seventy two thousand four hundred to be precise, और एप्लीकेशन आ रही है 47 करोड़ की के लिए ऑलमोस्ट। सो आप खुद नोटिस कर सकते हैं कि किस तरह की, की ह्यूज डिमांड देखी गई है इस IPO में। अब आते हैं आखिरी कैटेगरी जो है रिटेल। रिटेल ने भी दोस्तों कोई पीछे नहीं है, 415 गुना, 415 गुना, जी हाँ 415 गुना दोस्तों इस इशू को भरा है। और आप खुद समझ सकते हैं कि 415 गुना कितना बड़ा यहाँ पर टर्म्स है इन टर्म्स ऑफ सब्सक्रिप्शन। कुल मिलाकर जो इसकी वैल्यू बैठती है वो है दोस्तों 8,196 करोड़, 8,196 करोड़। कहाँ दोस्तों ये इशू है मात्र 66 करोड़ का, और कहाँ इसका पैसा निकल के आया है। कुल मिलाकर दोस्तों रिटेल के लिए शेयर्स थे twenty lakh thirty five thousand two hundred, लेकिन शेयर्स के लिए अप्लाई हुआ है eighty four crore fifty lakh forty six thousand पूरे। 84 करोड़ शेयर्स के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई है रिटेल के अंदर। तो ये बात साफ है कि रिटेल कैटेगरी के अंदर जो पैसा है वो भर भर के आया है पूरा, कोई सी भी कैटेगरी छोड़ दीजिए, रिटेल का भी नहीं, रिटेल हो, एच एन आई हो, क्यू आई बीज हो, हर ने पैसा जो है वो पूरी शिद्दत से कहते ना लगाया है। अब इसके अंदर अलॉटमेंट मिलना आपको पता है वैसे ही बहुत मुश्किल है। तो रिटेल के अंदर अलॉटमेंट का चांसेस कुछ इस प्रकार से कि हर 415 जन में से एक जन को अलॉटमेंट मिलेगा। तो अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाता है तो आप समझ लीजिए कि आप बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत है, बहुत ज़्यादा आपकी अच्छी किस्मत है। क्यों? क्योंकि इसमें अलॉटमेंट मिलना बेहद मुश्किल है, बेहद बेहद मुश्किल है। और अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाता है, मैं तो ये चाहूँगा कि जो भी मेरा वीडियो देख रहा हूँ सबको अलॉटमेंट मिले अगर आपने इस IPO के अंदर लगाया। बट अगेन अलॉटमेंट मिल जाता है तो सही में मतलब it's a pure game of luck, जो जिसका लक बहुत तेज़ है उस दिन, उस दिन जिनको अलॉटमेंट मिल जाएगा, राइट। टोटल मिलाकर दोस्तों ये जो इशू है वो 358.60 टाइम सब्सक्राइब होने में कामयाब हुआ। कुल मिला के कंपनी ने forty lakh seventy thousand four hundred shares के लिए एप्लीकेशन निकाली थी और इस IPO को more than hundred crore, more than hundred crore की, अ, शेयर्स के लिए एप्लीकेशन रिसीव हुई है। तो ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है। दूसरी बात, आज तक कोई भी एक एस एम ई IPO ऐसा नहीं है जिसने 10,000 करोड़ का मार्क क्रॉस करा हो, लेकिन इस इशू ने 10,000 करोड़ का क्रॉस तो किया ही किया मार्क, लेकिन टोटल मिला के 14,158 करोड़ रुपीस इस IPO के अंदर निकल कर आए हैं। यानी ये एक एस एम ई IPO हिस्ट्री के अंदर अपना नाम अभी तो दर्ज करने वाला है, क्योंकि ये मोस्ट सब्सक्राइब्ड आईपीओज में से नंबर वन पे आता है एसएमई के अंदर। Most subscribed in terms of money मैं कह रहा हूँ, इन टर्म्स ऑफ सब्सक्रिप्शन अगर आप इन टर्म्स ऑफ टाइम्स देखेंगे तो हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा बहुत IPO हो, लेकिन इतना पैसा कोई से भी इशू के अंदर निकल के नहीं आया है। तो ये हिस्ट्री इन द मेकिंग इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसने एक नया रिकॉर्ड बनाया है और जो प्रीवियस रिकॉर्ड्स थे वो सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। ये one of the most valued वाला एस एम ई IPO हम डेफिनेटली कह सकते हैं जो बन चुका है। तो अब यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ कि अलॉटमेंट की डेट कौन सी होने वाली है, तो दोस्तों इस IPO का अलॉटमेंट है एट सितंबर को, आठ सितंबर को इस IPO का अलॉटमेंट आ जाएगा। तो जो लोग भी, जिन लोगों ने भी पैसा लगाया है उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट है एट सितंबर, वो याद रखिएगा। फिर एट के बाद बाजार बंद है नौ दस, फिर ग्यारह तारीख को आपका पैसा रिफंड आएगा, बारह को शेयर्स क्रेडिट होंगे और तेरह सितंबर को लिस्टिंग है। तो लिस्टिंग में काफ़ी दिन है, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट है वो है एट सितंबर। मेजरली पैसा आठ तारीख को आ जाएगा, वो कोई चिंता वाली बात नहीं है। बट बात इंपॉर्टेंट क्या है कि आठ तारीख वो तारीख है जिस दिन अगेन आपका किस्मत टेस्ट होगा, आपका लक टेस्ट होगा कि यहाँ पर आपको IPO मिलता है या फिर नहीं। वैसे अगेन मैं ये कहूँगा कि अलॉटमेंट ना भी मिले तो कोई बहुत निराश होने वाली बात नहीं है, बिकॉज इसमें अलॉटमेंट वैसे ही पता है आपको कितना मुश्किल है। करंट ग्रे मार्केट अगर चर्चा करते हैं तो ऑलमोस्ट दोस्तों अभी two thirty one point nine six percent की ग्रे मार्केट चल रही है, यानी ग्रे मार्केट में भी एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा दिख रही है। रीज़न सिंपल है कि ये इशू को जो सब्सक्रिप्शन मिला है वो आई थिंक एक कारण सबसे बड़ा ग्रे मार्केट भी है, राइट। इसकी ग्रे मार्केट एक समय पे 300 परसेंट के पार चली गई थी, बट अगेन 231 परसेंट वाली 70 परसेंट नीचे आ गई, लेकिन ग्रे मार्केट अभी भी बहुत ज़्यादा दिखती है। एंड मेरे हिसाब से तो लिस्टिंग इससे और ऊपर होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो बस ये है कि अलॉटमेंट मिलने का प्रे करिए भगवान से। बाकी ये है कि जिन लोगों को मिल, जिन लोगों को भी आ, मिल जाता है वो सब डेफिनेटली बहुत ज़्यादा किस्मत वाले। मैं एक ही बात बार बार इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज ये वो वाला इशू है। बाकी ये लोग आप, आप लोगों ने भी अगर इस IPO के अंदर लगाया है तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोगों ने कितनी एप्लीकेशन इसमें लगाई है, क्योंकि रिटेल से तो एक ही लग सकती है, तो क्या आपने एच एन आई कैटेगरी में लगाया है, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.